नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला फ्री टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। study for civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है।
Hello everyone, welcome you all to study for civil services. आज के इस वीडियो में हम अक्टूबर मंथ के सेकेंड वीक के करंट अफेयर्स कवर करेंगे। जैसे हमने पहले भी एक वीडियो कवर की थी जिसमें हमने फर्स्ट वीक के करंट अफेयर्स फर्स्ट अक्टूबर से लेकर के सेवन अक्टूबर तक कवर किए थे। आज के इस क्लास में हम उसी के आगे एट अक्टूबर से फोर्टीन अक्टूबर तक कवर करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को और समझते हैं कि सबसे इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स कौन से रहेंगे। सबसे पहला आर्टिकल और सबसे इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो हमारे प्रीलिम्स एग्जाम और मेंस एग्जाम दोनों के लिए कॉमन बन सकता है, चाहे आप, अ, प्रीलिम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या आप सिविल, अ, जो है मेंस के लिए प्रिपेयर कर रहे हो। फर्स्ट आर्टिकल है यूएन वर्ल्ड जियोस्पेशियल कांग्रेस या यूएन की मतलब संयुक्त राष्ट्र विश्व भू सांस्थानिक कांग्रेस। देखिए ये फिलहाल जो है ये 2022 में हैदराबाद दिल्ली में इसको जो है आयोजित किया गया है, इसलिए ये न्यूज में है। जिसको आयोजन करने वाला जो विभाग है वो कौन सा है? इकोनॉमिक एंड सोशल अफेयर्स का जो डिपार्टमेंट है, मतलब आर्थिक और सामाजिक मामलों का जो यहाँ पर विभाग है उसने इसको आयोजित किया है। ठीक है, अब मैं पहले आपको ये समझा दूं कि ये पूरी चीज है क्या। ये जियोस्पेशियल जो है मतलब कि स्थानिक पारिस्थितिकी तंत्र, ये पारिस्थितिकी तंत्र जो है ये बेसिकली किसके बारे में बात करता है। ये देखिए, ये इस तरीके का शब्द है, ये जो जियोस्पेशियल टेक्नोलॉजी है जो हमें हमारी लोकेशन, इस धरती पर लोकेशन क्या है इसकी जो है विवेचना करने में, इसका मानचित्रण करने में, हमें इसकी मैपिंग करने में मदद करता है। हमें ये बताता है, मतलब कि सटीक जानकारी देता है कि ये एक नक्शा तैयार के रूप में किया जाता है। ठीक है, जैसे कि हम लोग एक जानते हैं जीपीएस के बारे में, सब लोग इस्तेमाल करते हैं ना जीपीएस को, तो भारत जो है वो जीपीएस के सहारे अभी चलता है और इसकी बहुत सारी और भी हमारे सामने जो है इसकी, अ, आप कह सकते हो कि उपयोगिताएं हैं। आपसे जो है आपका जो प्रीलिम्स का एग्जाम है उसमें इसके बारे में ये क्वेश्चन आ सकता है कि जो ये हमारी, अ, एक सेकेंड, जो ये हमारी जियो स्पेशल टेक्नोलॉजी है इसका इस्तेमाल कहाँ पे होता है, ठीक है। तो इसका इस्तेमाल आपको अलग-अलग चीजों में देखने को मिलेगा। अगर आपको किसी व्हीकल के बारे में ये जानना है कि ये किस तरफ है, उसको ट्रैक करना है, उसकी लोकेशन जाननी है, तो भी यहाँ पर ये चीज जरूरत पड़ेगी। इस पूरी जो ऑर्गेनाइज की गई है ये कांग्रेस, ये जो सम्मेलन हुआ है पूरा, जो इस बार हैदराबाद में हुआ है, ऐसा नहीं है कि पहली बार हो रहा है, ये ऑलरेडी जो है एक बार चाइना में ऑर्गेनाइज किया जा चुका है 2018 में, इसका पहला वाला। और अभी जो इसकी थीम है वो आपको याद रखनी है, geo enabling the global village, no one should be left behind. Global village का जियो एनेबल करना, कोई भी पीछे नहीं रहना चाहिए। इस पूरे में मोदी जी ने भी एक बात बोली है कि भारत की जो विकास यात्रा है उसके दो ही स्तंभ है, तकनीक और प्रतिभा। ठीक है, जो हमारी टेक्नोलॉजी और टैलेंट है उसके ऊपर मोदी जी ने बोला है। और मोदी जी ने ये बात भी बोली है, technology is a tool of inclusion not exclusion. तकनीक जो है सबको जोड़ने का काम करता है, ना कि सबको अलग करने का। ठीक है, वो तकनीक ही है जिसकी वजह से हमने जो कोरोना के अंदर जो लोग पीड़ित थे उनको मदद करने हम यहाँ पर कर सके। ठीक है, हम जो है भारत के जो युवा हैं उन तक ये सारी चीजें पहुँचाने के लिए जो है स्टार्टअप हब करना, इन सब के लिए यहाँ पर बढ़ाया जाएगा। सो तकनीक ही परिवर्तन लेके आती है। डिजिटल जो करण होता है इसी से लोगों को लाभ मिलता है। जैसे एक रिसेंटली स्कीम आई थी, स्वामित्व स्कीम। ठीक है, स्वामित्व स्कीम भी इसी के लिए है कि जो हमारे गाँव हैं, जो भी हमारे ग्रामीण इलाके हैं, उन ग्रामीण इलाकों में मैपिंग की जाएगी, जिससे हम लोग जो है वहाँ पर ड्रोन्स की सहायता से ये काम कर सकते हैं। ठीक है, जो भी गाँव की संपत्तियाँ हैं उनका नक्शा बनाया जाएगा ड्रोन का इस्तेमाल करके। ठीक है, इससे क्या होगा, जो इसके जरिए जो ग्रामीण लोग हैं ना उनको भी अपनी संपत्ति का कार्ड मिल जाएगा। तो बेसिकली ये वाला जो पूरी एक स्कीम आई है, ये जो पूरा यहाँ पर किया है, जो एक कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज की गई है, ये बहुत ही ज्यादा हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो आपका जो bpsc का अभी मेंस का एग्जाम आ रहा है, उस मेंस के एग्जाम में ये वाला जो आपका टॉपिक है ये एसे के लिए बन सकता है। ठीक है, बाकी जो इन्फॉर्मेशन मैं सारी बता रही हूँ वो आपका पेपर जो प्रीलिम्स का पेपर होता है mcq टाइप, उनके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। कहाँ पे हुआ, उसकी थीम क्या थी, किसमें क्या बात बोली, इसका पहला संस्करण कहाँ पर हुआ है, ये सब। लेकिन जो इसका मैं आपको ये वाला टॉपिक बता रही हूँ ये आपका जो है मेंस एग्जाम के लिए बन सकता है। ठीक है, आगे आने वाले समय में एसे का एक टॉपिक बन सकता है, या फिर जो ये जियो स्पेशियल टेक्नोलॉजी है इसके ऊपर सवाल बन सकता है, इसके यूसेज क्या है, इसको तो आपको mcq वाले एग्जाम में भी बन सकता है। समझ रहे हैं सब लोग? तो इस तरीके से आपके इसके, इसके ऊपर जो है वो सवाल किए जा सकते हैं। तो सब लोग इस पूरे के पूरे टॉपिक को जरूर कवर करिएगा, जरूर इसके बारे में पढ़िएगा। भारत में इसको कौन ऑर्गेनाइज कराता है? भारत में इसको ministry of science and technology, विज्ञान और तकनीक की जो मंत्रालय है वो इसको यहाँ पर ऑर्गेनाइज करवाता है।
मेरे हिसाब से सबको ये आर्टिकल पूरा क्लियर हो गया होगा, जिसका इसका उद्देश्य क्या है, ये क्यों ऑर्गेनाइज करा जाता है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है। सभी को साथ लेकर के चलने की जो यात्रा है ये इसको याद रखिएगा। ठीक है भाई, ये आप लोगों ने पढ़ लिया यहाँ तक। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। अगला आर्टिकल है स्लेंडर लॉरिस के ऊपर। स्लेंडर लॉरिस एक सेंचुरी बनाई गई है, एक आ, आपके एग्जाम में इससे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है कि ये सेंचुरी कहाँ बनाई गई। पहले तो मैं आपको स्लेंडर लॉरिस की पिक्चर दिखा दूं। देश में पहला इसके लिए स्लेंडर लॉरिस अभ्यारण्य बनाया गया है, जिसकी स्थापना कहाँ की गई है? तमिलनाडु के कडुवूर और डिंडीगुल जिले में। ठीक है, यहाँ पे आपको ये समझना है, कडावूर और डिंडीनूर जिले में इसको जो स्थापित किया गया है, ये ऐसा नहीं है कि तमिलनाडु की सरकार ने इसको पहली बार किया है। ठीक है, स्लेंडर लॉरिस के लिए पहला है, ये आपको याद रखना है। ठीक है, जो स्लेंडर लॉरिस है ना, ये पहला है, लेकिन तमिलनाडु की सरकार ने, मैंने ये पिक्चर यहाँ पे रखी है, ये है डगंग्स, जो कि सी काउस की तरह दिखते हैं। आपको लग रहा है ना यहाँ पर कि ये सी काउस जैसे हैं। ठीक है, सो ये सी काउस की तरह दिखने वाले जो डगंग्स हैं, ये डगंग्स के लिए भी ऑलरेडी गल्फ ऑफ मन्नार में, मन्नार की खाड़ी में ऑलरेडी इसको तमिलनाडु की सरकार बना चुकी है। और अभी यहाँ पर जो है स्लेंडर लॉरिस के नाम से जो है ये एक नई सेंचुरी बनाई जा रही है। और ये जो स्लेंडर लॉरिस आप देख रहे हो, ये सिर्फ भारत में नहीं मिलता है, ये श्रीलंका में भी मिलता है। और इसकी कुछ प्रजातियां जो है आपको वो मलेशिया, इंडोनेशिया, ठीक है, यहाँ पर भी आपको देखने को मिलेगी। कई जगह पे आपको अफ्रीका में भी मिलेगा, लेकिन जो ये वाली प्रजाति है ना, ये सिर्फ और सिर्फ आपको भारत और श्रीलंका में मिलेगी। तो अगर आपका प्रीलिम्स के अंदर ये सवाल आता है कि ये स्लेंडर लॉरिस सिर्फ भारत में मिलता है, तो ये गलत होगा। सिर्फ भारत में नहीं, ये श्रीलंका में भी मिलता है। श्रीलंका में इसकी कौन सी प्रजाति मिलती है? श्रीलंका में इसका रेड कलर का प्रजाति देखने को मिलता है। ठीक है, और जबकि भारत में इसको जो है वो ग्रे कलर का जो या फिर येलो, या पिक्चर में देखिए ना, इस तरीके का कलर को देखने को मिलेगा। और ये अपना ज्यादातर समय पेड़ों पर ही बिताते हैं। इन्हें हम स्मॉल नॉक्टर्नल जो है मैमल्स कहते हैं, निशाचर स्तनपायी जीव कहते हैं, जो धीमी गति से चलते हैं और ये वनों में ही रहते हैं। इनका अधिकांश समय पेड़ों पर ही जाता है, जो आपको ट्रॉपिकल डेसिडियस उष्णकटिबंधीय वर्षावन ज्यादातर वहां पे देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ ये किसानों के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। किसानों की जो फसलें होती हैं उनमें जो कीटनाशक कीट होते हैं उनको खाने में ये काफी मदद करते हैं। ठीक है, क्योंकि इनके शरीर में एक ताकतवर ना एक जहर सा होता है। ठीक है, तो उसे क्या होता है ना कि जब ये उस, उस शिकार पे हमला करते हैं, ठीक है, तो इस तरीके से उनको एक मदद करता है यहाँ पर। ठीक है, तो ये इंसानों को भी काट सकते हैं, लेकिन ये बेसिकली जो है ये ज्यादातर ये कीड़े, छिपकलियां, पौधे जो होते हैं तने वाले फल, इन्हीं को ज्यादा खाना पसंद करते हैं।
ठीक है, तो इनके बारे में आपको याद रखना है। और ये सब जो सेंचुरी बनाई जाती है, अभ्यारण्य बनाए जाते हैं, ये कौन से एक्ट के तहत सर, राज्य सरकार को आजादी मिलती है बनाने की, वो है वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट 1972, जो हमारी संसद पार्लियामेंट ने पास किया था। तो इसको भी आपको याद रखना है इस एक्ट के बारे में। आपके जो है एग्जाम में इस पे प्रीलिम्स के ऊपर जो है उसमें सवाल किया जा सकता है, कहाँ बनाई, क्या ये पहली बार ऐसा कुछ बनाया गया है, क्या इससे पहले भी कुछ बनाया जा चुका है। तो मैंने आपको पूरा समझाया है, ऑलरेडी इसको पहले भी बनाया जा चुका है। बढ़ते हैं अगले और बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ, जो इस बार बहुत ज्यादा न्यूज में है और इससे इस बार एग्जाम में सवाल आने का पूरा पूरा एक चांस है। महाकाल कॉरिडोर, सबने इसके बारे में सुना होगा। हमारे प्रधानमंत्री ने मध्य प्रदेश में उज्जैन में श्री महाकाल लोक का जो है पहला चरण का जो है उसका यहाँ पर उद्घाटन कर दिया। दो चरण में बनेगा, इसका पहले चरण का उद्घाटन किया जा चुका है। अब ये क्या है इसके बारे में हम पूरा समझ लेते हैं। पहली चीज तो ये उज्जैन, उज्जैन का पुराना नाम क्या है? अवंतिका। ठीक है, ये वहां पर पहले ही बनाया जा चुका, मतलब इसका पुराना नाम है ये वाला। तो एग्जाम में अगर उज्जैन की जगह अवंतिका आता है तो भी याद रखिएगा एक ही बात है। कहाँ पर है ये? मध्य प्रदेश में, जिसमें करीब साढ़े आठ सौ करोड़ का खर्चा जो है सरकार पे आएगा। ठीक है, जो कि एक नब्बे, सॉरी, नौ सौ मीटर का यहाँ पे बनाया जा रहा है। ठीक है, अब हमसे सवाल इसके ऊपर किस प्रकार से आएंगे और समझिए इस पूरे आर्टिकल को मैं पूरा डिटेल में समझाऊंगी। देखिए, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये पहली बार सरकार ने ऐसा किया है। पहले ही वाराणसी का जो विश्वनाथ मंदिर है और उत्तराखंड में सबसे फेमस केदारनाथ का जो मंदिर है, इनको ऑलरेडी यहाँ पर जो है इनको उनका इनका उत्थान करने के लिए ऑलरेडी सरकार ने यहाँ पर पहले ही स्टेप लिए हुए हैं। ये भारत के बारह में से तीसरा ऐसा ज्योतिर्लिंग है जहाँ पे ज्योतिर्लिंग स्थल है, जो कि ऑलरेडी कहाँ पे है। अब आपसे सवाल कैसा बनेगा, आपसे सवाल ये बनेंगे कि बारह ज्योतिर्लिंग आपको सामने चार से पांच ज्योतिर्लिंग के ऑप्शन देंगे और आपसे पूछेंगे कि इनमें से कौन सा ज्योतिर्लिंग है और कौन सा नहीं है। तो ऑलरेडी महाकाल, सोमनाथ, नागेश्वर, आंध्र प्रदेश का मल्लिका अर्जुन, मध्य प्रदेश में एक और ऑलरेडी है ओमकारेश्वर, सुना होगा आपने ओमकारेश्वर, ये एक डैम भी है, एक ये बांध भी है, जो कि कौन सी नदी पे बना हुआ है? नर्मदा नदी पर। तो ये भी आपसे पूछा जाएगा। ठीक है, उत्तराखंड में, महाराष्ट्र में भीमा शंकर, त्र्यंबकेश्वर, घृणेश्वर। त्र्यंबकेश्वर ये वो जगह है जहां पर से हमारी जो गोदावरी नदी है उसका उद्गम होता है। वाराणसी में विश्वनाथ, झारखंड में बैद्यनाथ और तमिलनाडु में रामेश्वरम। तो ये हमारे वो जगह है जहाँ पे ऑलरेडी बारह ज्योतिर्लिंग स्थापित है। इनमें से दो को सरकार ने ऑलरेडी इनका कॉरिडोर बना करके इनको उनका उत्थान किया हुआ है। अब तीसरा है जो महाकाल कॉरिडोर है, तो हमसे जो सवाल किया जाएगा वो महाकाल कॉरिडोर पे पूछा जाएगा, ठीक है, जिसमें जिनको बनाने के लिए बलुआ पत्थरों का उपयोग किया जाएगा। और ये बलुआ पत्थर कहाँ से लाए जाएँगे? राजस्थान में जो बसी पहाड़पुत्र, पहाड़पुर का जो क्षेत्र है वहाँ से लाए जाएँगे, ठीक है। तो ये जो पूरा हमारा, ये जो एक पूरा एक इसका निर्माण यहाँ पे किया जा रहा है, ये पूरा निर्माण जो है ये सरकारें मिल करके यहाँ पे करेंगी। और इसके अंदर जो, जो एक होता है ना, एक जगह पे जाने के लिए जो एक रास्ते में जो ट्रैफिक होता है, कंजेशन होता है, उसको यहाँ पर कम करने की पूरी पूरी कोशिश की जाएगी। इसकी सुंदरता को और यहाँ पर बढ़ावा दिया जाएगा, ठीक है। बहुत ही सुंदर सा एक ये जो मंदिर है वो यहाँ पर जो है वो एक विचित्र रूप में एक नया तरीके से इसको बनाने की यहाँ पर कोशिश की जा रही है, ठीक है। अब हम इसमें आगे बढ़ते हैं और इसमें और इनके टॉपिक्स के बारे में पढ़ते हैं। देखिए, ये जो पूरा एक टेंपल है ये किसने बनवाया? ये ऐतिहासिक काल में यहाँ पर बताया जाता है कि ये प्रजापति ब्रह्मा ने इनको जो है वो डेवलप पहले बनाया था, ठीक है। और इनका जो मेंशन है ना वो हमें और भी जगह पे देखने को मिलता है। ऐसा नहीं कि अभी सिर्फ मेंशन देखने को मिल रहा है, इनका मेंशन जो है हमें कालिदास की लिखी हुई निकेतन में भी देखने को मिलता है। इसके अलावा मेघदूतम जो लिखी थी कालिदास ने, वहाँ पर भी इनका मेंशन देखने को मिलता है। लेकिन एक इस्लामिक रूलर, ठीक है, कौन है वो Islamic ruler? Islamic ruler Iltutmish. Iltutmish ने इनको डिस्ट्रॉय कर दिया था, इसको पूरा तबाह कर दिया था, ठीक है। जब वो उज्जैन पे रेड मारने के लिए जाते हैं तब वहाँ पर इस पूरे को उन्होंने डिस्ट्रॉय कर दिया था, जिसके तहत इसका जो पूरा एक तरीके से डिस्ट्रॉय हो गया था। और अब यहाँ पर इसको फिर से दोबारा जो आज इसकी जो पाँच मंजिला संरचना की गई है वो किसने करी है? मराठा के सेनापति रानोजी शिंदे ने सत्रह सौ चौंतीस में। तो आपको ये सारी चीजें इसके अंदर याद रखनी है, इनसे जो सवाल किए जाते हैं, ठीक है। तो इनसे आपका सवाल किया जा सकता है, इसके बारे में पूरा याद रखिएगा, इनसे आपसे सवाल किए जाएँगे। तो पूरा महाकाल कॉरिडोर आपसे पूछा जाएगा किसने बनवाया है, किस तरीके से बनवाया है, इसके अंदर कौन सी शैली का इस्तेमाल किया गया है। तो भूमिजा, चालुक्य और मराठा शैली का मिश्रण तरीके से इसको यहाँ पर तैयार किया गया। अभी इसका दूसरा फेज आएगा, अभी इसका पहला फेज यहाँ पर हुआ है, जिसका दूसरा फेज अभी तैयार नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये महाकाल का जो पथ है पूरा एक, इसको याद रखिएगा, इसमें 108 हमारे स्तंभ है और ये जो स्तंभ है ये भगवान शिव के जो है एक जो नृत्य का रूप होता है ना उसको दर्शाते हैं। यहाँ पर आपको बहुत मूर्तियाँ मिलेंगी जो शिव जी के जीवन को दर्शाती हैं। आप में से बहुत लोग यहाँ पर जरूर गए भी होंगे, ठीक है। मैं भी यहाँ पर एक बार गई हूँ, बहुत ही ब्यूटीफुल बना हुआ है और अब तो ये और ज्यादा ही यहाँ पर जाना भी आसान हो जाएगा। यहाँ पर उसके प्लाजा में बीस हजार से ज्यादा लोग इकट्ठा भी हो सकते हैं। तो बहुत ही ब्यूटीफुल ये जो पूरा मंदिर है इसको और अच्छे से तैयार किया जा रहा है, राइट। बढ़ते हैं अगले आर्टिकल की तरफ।
देखिए, ये जो पूरा जो पूरा अक्टूबर का ये दूसरा सप्ताह रहा है, इस पूरे सप्ताह में नोबेल प्राइज पे बहुत ज्यादा फोकस था। तो पूरा का पूरा आपको जो नोबेल प्राइज का आर्टिकल है वो आपको याद रखना पड़ेगा। और ये पूरा नोबेल प्राइज का आर्टिकल आपका पूरा आपको जो mcq वाले पेपर है ना, सिर्फ उसी के लिए पढ़ना है। आपको यहाँ पर पूरा पूरा नहीं पढ़ना, आपको सिर्फ mcq वाले जो एग्जाम आता है ना उसके लिए इंपॉर्टेंट बनेगा, ठीक है। तो जो नोबेल पुरस्कार है ये किसके नाम पे दिया गया है? अल्फ्रेड नोबेल के नाम पर। अल्फ्रेड नोबेल जिन्होंने डायनामाइट की यहाँ पर जो है वो यहाँ पर जो जिन्होंने इसके बारे में पूरी सोच की थी, ये बेसिकली कहाँ से बिलोंग करते थे? स्वीडन। ये स्वीडन के एक रसायनज्ञ थे, ये एक आविष्कारक थे, एंटरप्रेन्योर थे, व्यापारी थे, जिन्होंने यहाँ पर इसको डेवलप किया था, ठीक है। ये जो है अल्फ्रेड नोबेल की जो बची हुई संपत्ति है उससे इस जो है लोगों को यहाँ पर इसके लिए अवार्ड दिए जाते हैं, जो कि कहाँ पर स्टॉकहोम की कैप, स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम में यहाँ पर दिया जाता है दिसंबर में। सिर्फ एक पीस प्राइज है जो कि ओस्लो नॉर्वे में दिया जाता है, क्योंकि वो नॉर्वे की जो यहाँ पर इंस्टीट्यूट है ना वो देता है, ठीक है, जिसमें आपको गोल्ड मेडल, डिप्लोमा और अवार्ड भी दिया जाता है, पैसों का भी अवार्ड दिया जाता है। और बस ये कि मरणोपरांत नहीं दिया जाता, तभी गांधी जी को भी ये नहीं दिया गया था। तीन लोग से ज्यादा इसको शेयर नहीं कर सकते। भारत की तरफ से पहले नोबेल प्राइज को हासिल करने वाले कौन रहे हैं? वो है रविंद्रनाथ टैगोर। और वुमेन की बात करूं तो मदर टेरेसा, और मदर टेरेसा भारत की भारत रत्न हासिल करने वाली भी महिला बनी है, ठीक है। पहली बार नोबेल पुरस्कार जो दिए गए थे वो 1901 में दिए गए थे। अब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताएंगे सब लोग कि जो नोबेल पुरस्कार है वो यंगेस्ट नोबेल पुरस्कार जो है वो लेने वाली महिला कौन सी है? यंगेस्ट पुरस्कार लेने वाली एक महिला है, ठीक है, एक उन वो कौन है, आपको उनका नाम बताना है यंगेस्ट, ठीक है, जो सबसे कम उम्र में नोबेल प्राइज लेने वाली जो है वो व्यक्ति बनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम लोग प्राइज को देखते हैं कि किन किन कैटेगरीज में दिया जाता है। आपका जो ये प्राइज है, ये पूरा का नोबेल प्राइज जो होता है ये हमें किन किन चीजों में दिया जाता है? भौतिकी, रसायन विज्ञान, चिकित्सा मतलब मेडिसिन, या फिर इसको हम शरीर क्रिया विज्ञान भी कहते हैं। उसके अलावा शांति में, अर्थशास्त्र में, पहले नहीं होता था अर्थशास्त्र में, अब ये दिया जाता है। और लास्ट कैटेगरी है साहित्य में। तो ये छह कैटेगरीज में आपको दिया जाता है। और अब हम इन छह कैटेगरीज में किस किस को दिया गया और क्या खोज के लिए दिया गया है उसको हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं, क्योंकि हमारे एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाता है कि किसको ये पुरस्कार जो है यहाँ पर दिए गए हैं, किसको ये पुरस्कार यहाँ पर किस किस तकनीक के लिए यहाँ पर दिए गए हैं। सो आपके लिए यहाँ पर ये सवाल जो है वो बनता है। सो आपको यहाँ पर mcq की फॉर्म में जो भी आपका लेटेस्ट एग्जाम आ रहा है, चाहे आप अभी इसको एसएससी के लिए पढ़ रही हैं, सीजीएल के लिए, चाहे आप इसको यूपीएससी के लिए पढ़ रहे हैं, चाहे आप उसको स्टेट पीसीएस के लिए पढ़ रहे हैं या आरओ एआरओ के लिए पढ़ रहे हैं, किसी भी के लिए भी आप पढ़ रहे हैं, आपके हर एक के लिए यहाँ पर ये चीज काम आने वाली है। तो बढ़ते हैं हम किसकी, किस किस को ये पुरस्कार यहाँ पे दिए गए हैं, ठीक है। यहाँ पर छह उनकी घोषणा की गई है, दिए जाएँगे दिसंबर में। अक्टूबर माह के जो है यहाँ पर जो भी हमारा सोमवार आता है उसमें नोबेल पुरस्कारों की घोषणा करनी शुरू कर दी जाती है, ठीक है। यहाँ पर हम पढ़ते हैं किस किस को ये पुरस्कार दिए गए हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर पढ़ते हैं फिजिक्स के लिए, जो भौतिकी है उसके लिए ये जो यहाँ पर पुरस्कार है किसको दिया गया है, ये दिया गया है फ्रांस, ये तीन व्यक्तियों को दिया गया है, फ्रांस, ऑस्ट्रिया और यूएसए। ये ऑस्ट्रिया, ऑस्ट्रेलिया नहीं है, ठीक है। किस किस को, एलन आस्पेक्ट को, ऑस्ट्रिया की एंटोन जेलिंगर और यूएसए के क्लॉजर को। तो एग्जाम में इनसे क्वेश्चन बन सकता है। इन्होंने किस चीज के ऊपर खोज की है, क्वांटम एंटेंगलमेंट, जिसको हम कहते हैं क्वांटम उलझाव। क्वांटम उलझाव के लिए इनको यहाँ पर जो इन्होंने रिसर्च की है उसके लिए दिया गया है, ठीक है। इन्होंने उलझे हुए जो फोटोन है उनकी उपयोग करके यहाँ पर असमानताओं के बारे में यहाँ पर बताया है, ठीक है। मैं आपको एक बार बिल्कुल शॉर्ट में इसका समझा देती हूँ मीनिंग क्या है। क्वांटम एंटेंगलमेंट या उलझाव का मतलब होता है, ये ऐसा बताना चाह रहे हैं कि दो उप परमाणु जो सब एटॉमिक पार्टिकल्स होते हैं वो एक दूसरे से इतने ज्यादा जुड़े हुए होते हैं, चाहे वो कितने ही लाइट ईयर्स, चाहे वो कितने ही प्रकाश वर्ष अंतरिक्ष में अलग हों। आप इसको एग्जाम्पल से समझ सकते हो, जैसे दो लोग हैं वो एक साथ जुड़े हुए हैं, एक साथ रहते हैं, लेकिन एक किसी वजह से उनके बीच में जो है वो किसी तरीके का तनाव हो गया, अलगाव हो गया, तो उसकी वजह से वो अलग हो गए। लेकिन उनकी जो एक, एक, एक आपस में एक जो फीलिंग हो गई है, एक साथ रहने का जो एक, एक पहले एक हुआ करता था वो एक रहेगा, है ना। तो वहां पर भी यही समझाना चाह रहा है कि जो ये उलझाव है ये इस तरीके से है कि वो हमेशा से, चाहे वो दो एटॉमिक पार्टिकल्स कितने भी एक दूसरे से दूर हो, पर वो साथ में ही जुड़े हुए हैं। इस थ्योरी को समझा रहा है यहाँ पर, इसलिए इनको कार्य, इसके कार्य करने में इस दिया गया है। आपके एग्जाम में इससे ही क्वेश्चन आते हैं कि किस फील्ड में दिया गया है, इसको आपने याद रखना है। आपसे नाम पूछे जाते हैं और आपसे आपकी फील्ड पूछी जाती है। बढ़ते हैं अगले की तरफ। अगला है लिटरेचर, साहित्य में। साहित्य में एक फीमेल एनी एर्नॉक्स जो कि फ्रांस से बिलोंग करती हैं, उनको ये पुरस्कार दिया गया है। ये जो है यहाँ पर इन्होंने जो है एक, इनको ऐसा नहीं कि अभी पहली बार दिया गया है, ये जो है इनको ट्रूथ टेलर ऑफ फ्रांस, सच्चाई बताने वाली महिला के रूप में भी जाना जाता है, क्योंकि इन्होंने बहुत सारी अपनी किताबों में आज के समय की जो प्रतिबंध है, सामूहिक प्रतिबंधों को दर्शाया है, उसी के लिए इनको यहाँ पर ये पुरस्कार दिया गया है। ठीक है, फ्रांसीसी समाज के ऊपर इन्होंने काफी चीजों को यहाँ पर लोगों के सामने निष्पक्ष रूप से लेकर के आई हैं, जिसके लिए उनको ये साहित्य में पुरस्कार दिया गया है। बढ़ते हैं आगे अगले की तरफ।
केमिस्ट्री, केमिस्ट्री मतलब रसायन विज्ञान। रसायन विज्ञान के लिए यहाँ पर Carolyn Bertozzi, Meldal and Sharpless, Barry Sharpless, उनको ये पुरस्कार दिया गया है। उनको एक नई उनकी खोज क्लिक केमिस्ट्री के नाम से जो है वो यहाँ पर इसके लिए दिया गया। ये क्लिक केमिस्ट्री शब्द किसने खोजा था ये भी आप लिख सकते हैं। ये शार्पलेस जो है, ठीक है, के बेरी शार्पलेस, उन्होंने ये शब्द यहाँ पर खोजा था। ये क्या करेंगे, ये जो है, ये जो है इनका उपयोग किसमें किया जाएगा, फार्मास्यूटिकल्स जो होते हैं ना, जो दवाइयां बनाई जाती हैं, उसमें इस्तेमाल किया जाएगा, जिन उनके विकास में डीएनए मैपिंग की जाएगी और उससे क्या है, उपयुक्त सामग्री यहाँ पर बनाया जाएगा। ठीक है, जो हमारा फार्मास्यूटिकल्स है ना, उसको और बेहतर रूप से यहाँ पर और कुशलता और जल्दी से रूप में बनाने के लिए, तैयार करने के लिए क्लिक केमिस्ट्री, समझते हो ना, क्लिक मतलब कि क्लिक में तैयार, तो एक जल्दी और सुगम रूप से तैयार करने के लिए रसायन विज्ञान में इन तीन व्यक्तियों को ये पुरस्कार दिया गया है। आपके mcq एग्जाम में ये इंपॉर्टेंट बन जाएंगे नाम और उनकी फील्ड। ठीक है, बढ़ते हैं अगले, मेडिसिन में, मतलब कि जो चिकित्सा है उसमें किसको ये पुरस्कार दिया गया है, वो है एक ही पर्सन, सवंते पाबोस। ठीक है, सवंते पाबोस को यह पुरस्कार दिया गया है। वो ये पुरस्कार जो विलुप्त हो जाने वाले होमोनिम है और आज के समय के जो, अ, मनुष्य हैं उनके बीच में किस तरीके का संबंध है उसको जानने के लिए ये उपयोग किया जाएगा। ठीक है, प्राचीन मानव प्रजाति, प्राचीन मानव प्रजाति और जो अभी की प्रजाति है उनके बीच में संबंध को जानने के लिए, उसकी जांच करने के लिए, उसका पुनर्निर्माण करने के लिए उसको यहाँ पर उपयोग में लाया जाएगा। समझ गए सब लोग? तो ये पुरस्कार याद रखिएगा, ये भी हमारे एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं आगे, इकोनॉमिक्स में। इकोनॉमिक्स है यहाँ पर, मतलब कि आर्थिक विज्ञान। ठीक है, इकोनॉमिक्स में अर्थशास्त्र भी आप कह सकते हैं, आप इसको आर्थिक विज्ञान के नाम से भी जान सकते हैं। आर्थिक विज्ञान के रूप में ये जो है तीन लोगों को यहाँ पर दिया गया है, Bernanke, Diamond and Philip H Dybvig. आप इसको याद कैसे रख सकते हैं? डायमंड, डायमंड को आप जोड़ेंगे कि पैसा, पैसा मतलब इकोनॉमिक्स, फाइनेंशियल, आप इसको ऐसे जोड़ के याद रख सकते हैं। वही मैं फिलिप की बात करूं तो याद है आप लोगों को, आपने इकोनॉमिक्स में आपने फिलिप कर्व्स पढ़ा होगा, Phillips curve, Laffer curve, Gini coefficient, ये सारी चीजें आपने पढ़ी है ना, तो आप ऐसे याद रखें। ये पुरस्कार इनको किस चीज के लिए दिया गया है? ये पुरस्कार इनको दिया गया क्योंकि इन्होंने ये बताया है कि बैंक क्यों है, बैंकों और बैंकों पे आने वाला वित्तीय संकट, उनके ऊपर शोध करने के लिए इनको ये प्रदान किया गया है। इन्होंने ये बताया है कि हमें जो बैंक है, जो हमारे बैंक है, उनमें हम किस तरीके से इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, बैंकों की मौजूद, मौजूद होना, उनकी भूमिका के बारे में, और कभी रिस्क आता है तो बैंक क्या एक, एक, एक इकोनॉमी के लिए क्या रोल प्ले कर सकते हैं, उसके बारे में इन्होंने यहाँ पर एक्सप्लेन किया है।
बढ़ते हैं अगले नोबेल प्राइज की तरफ जो कि आखिरी है, वो है पीस, शांति में नोबेल पुरस्कार जो दिया गया है। शांति का नोबेल पुरस्कार तीन यहाँ पे ऑर्गेनाइजेशन को दिया गया है। एक तो पर्सन है एलिस बिलाट्स्की, जो कि बेलारूस से बिलोंग करते हैं। इन्हों, इन्होंने जो है लोकतंत्र के ऊपर बहुत ज्यादा यहाँ पर उभरते लोकतंत्र के ऊपर उन्होंने काम किया है और बेलारूस जैसे यूरोपियन कंट्री को इन्होंने उस देश को एक जो है आप कह लो कि बहुत बेहतरीन रूप से लोकतंत्र की एक भेंट की, इसके लिए उनको ये अवार्ड दिया गया है। ठीक है, आप ये पिक्चर भी यहाँ देख सकते हैं। वही जो दूसरा पुरस्कार है वो एक मेमोरियल को दिया गया है, ये एक मेमोरियल है, ठीक है, centre for civil liberty memorial है जो कि रशिया में स्मारक है, उसको दिया गया है, जो कि जो कि सोवियत संघ था, जो कि आज समय, आज के समय का रशिया है, उसमें मानव अधिकार में काम करने के लिए उनको ये पुरस्कार दिया गया है। तो ये स्मारक आपको याद रखना है जिनको दिया गया है। और तीसरा नागरिक स्वतंत्रता केंद्र, ये जो है यहाँ पर आप इसका लोगो देख सकते हैं, जिसको हम इंग्लिश में कहते हैं सेंटर फॉर सिविल लिबर्टी, उनको ये पुरस्कार दिया गया है, जिन्होंने यूक्रेन में, ये यूक्रेन के कीव में स्थापित किया गया था 2007 में, और इन्होंने यूक्रेन के कीव में जो है मानव अधिकार के लिए खूब काम किया है। तो आपसे हो सकता है इस बार पीस प्राइज पे सवाल आए, शांति पुरस्कार पे, क्योंकि रशिया यूक्रेन वॉर बहुत ज्यादा न्यूज में है, तो हो सकता है हमारा सवाल इस, इसके ऊपर बन सकता है। समझे बात को? तो आप लोगों ने सारे के सारे अभी मेरे साथ जो भी इंपॉर्टेंट नोबेल प्राइज विनर्स हैं, छह हैं और मैंने आपको छह के छह के बारे में पूरा डिटेल में समझाया है, तो आपने ये याद रखना है। आपका जो भी अब रिसेंट एग्जाम आ रहा है दिसंबर जनवरी फरवरी के अराउंड में, आप सब उन सब एग्जाम्स के लिए ये सारा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसमें क्वेश्चन आएगा, एक क्वेश्चन आएगा। क्लियर हुआ सबको नोबेल प्राइज? बढ़ते हैं हमारे अगले आर्टिकल की तरफ, वो है लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट, जीवित ग्रह रिपोर्ट। अब लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट हमारे एग्जाम के लिए जो mcq वाले एग्जाम होते हैं उनके लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, क्योंकि लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट जो है वो कौन रिलीज करा है, एक तो पहला यही सवाल करेगा कि किसने इसको रिलीज किया, किसने जारी किया है इसको, वो है world wide fund for nature. ठीक है, इसे हम हिंदी में भी यही कहते हैं world wide fund of nature, short में इसको हम डब्ल्यू डब्ल्यू एफ करके लिखते हैं, जो कि दुनिया भर के स्तनधारी, पक्षी, उभयचर, सरीसृप, मछलियां, उन सबको यहाँ पर बताता है, उन सब की जानकारी हमारे तक पहुंचाता है कि उनमें हमें क्या अभी और खोज करने की जरूरत है या उनमें क्या खत्म होता जा रहा है। तो इनकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग 69% जो है हमें गिरावट देखने को मिली है, चाहे वो स्थल पे रहते हैं, चाहे वो मीठे पानी में रहते हैं, चाहे वो समुद्र के पानी में रहते हैं, इस तरीके के सारे जो भी, अ, अ, जो भी, अ, इस तरीके के जीव हैं उनमें गिरावट, भारी गिरावट देखने को मिली। इनकी रिपोर्ट ये जूलॉजिकल सोसाइटी ऑफ इंडिया के साथ मिलकर के तैयार करते हैं और इनका जो हेडक्वार्टर्स है मैं बता दूं ये कहाँ पे है, ग्लैंड स्विट्जरलैंड में।
लोकेटेड है, ठीक है। तो ये लिविंग प्लैनेट रिपोर्ट हमारे एग्जाम के लिए बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण बन जाएगी और ये बता रहे हैं कि भाई गिरावट तो आई है। इनके हिसाब से सबसे ज्यादा गिरावट कहाँ पर आई है? सबसे ज्यादा गिरावट आई है अफ्रीका में, जो अफ्रीका कॉन्टिनेंट है। बाकी अगर क्षेत्र की बात करें तो इनके हिसाब से क्षेत्र में सबसे ज्यादा कमी आई है जो कैरेबियन आइलैंड है, ठीक है, पैसिफिक ओशन में, ठीक है, प्रशांत महासागर में, वहां पर, प्लस लैटिन अमेरिका, यहाँ पे भारी गिरावट देखने को मिली है। पानी, मीठा पानी है, ठीक है, या करोशीय जीव है, मैंग्रोव्स के जीव है, सब में मिली है। देखो भाई, डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के अकॉर्डिंग जो है भारत में या फिर पूरे वर्ल्ड में जो जैव विविधता हमें देखने को मिलती है, ठीक है, जो हमें बायोडायवर्सिटी देखने को मिलती है, उसके लिए जो प्रमुख खतरे हैं ना हमारे लिए, वो कौन कौन से हैं? भाई कृषि है, शिकार है, ठीक है, जलवायु का परिवर्तन है, ठीक है, लॉगिंग है, प्रदूषण है और आक्रामक प्रजाति है, ठीक है। मैं इसका इंग्लिश मीनिंग भी आपको बता देती हूँ सब लोगों के लिए, ठीक है। जो हमारी एग्रीकल्चर है, शिकार मतलब हंटिंग, जलवायु परिवर्तन मतलब क्लाइमेट चेंज, लॉगिंग, ठीक है, प्रदूषण का मतलब पॉल्यूशन, और आक्रामक प्रजाति मतलब इनवेजिव स्पीशीज, ठीक है। तो इन सबसे जो है हमारी बायोडायवर्सिटी को खतरा है। तो अगर आप लोग जो है बीपीएससी मेंस के लिए आप अभी तैयारी कर रही हैं तो आप सभी को मेरी ये सलाह रहेगी कि आप लोग एक जैव विविधता के ऊपर एक अपना टॉपिक प्रिपेयर करके जाएं। जैव विविधता हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, जलवायु परिवर्तन हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, और अगर आप वो अपना आंसर लिखेंगे तो आप उसमें इस पूरे की मेंशन कर सकते हैं, ठीक है। आप इस रिपोर्ट के बारे में मेंशन कर सकते हैं, आप ग्लोबल रिस्क रिपोर्ट, वैश्विक जोखिम रिपोर्ट का मेंशन कर सकते हैं, ये सब आप बता सकते हैं, ठीक है। जलवायु परिवर्तन का बताएंगे तब भी आप इन चीजों के बारे में बताएंगे, ठीक है। सो अगर आप अपना आंसर बहुत बेहतरीन बनाना चाहते हैं तो इसको जरूर याद रखिएगा, ठीक है। World wide fund for nature, इसकी स्थापना जो कि 1961 में हुई थी और ये आज के समय में 100 से ज्यादा अधिक देशों में काम भी करता है और अपनी रिपोर्ट को जारी करता है और सबके लिए ये बताता है कि किस तरीके से हमें इसको प्रोटेक्ट करने की जरूरत है। समझे बात को? तो ये अपना जरूर पढ़ लीजिएगा, आपके इस एग्जाम के लिए ये रिपोर्ट काफी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। और अगर मैं बात करूं इन्होंने भारत को लेकर के क्या पॉइंट्स बोले हैं, तो इन्होंने बोला है कि जो हमारा हिमालय का रीजन है, हमारा जो पश्चिमी घाट है, पश्चिमी घाट जो है पता है ना सबको कौन कौन से राज्यों में फैली हुई है, वो भी आपको याद रखना है। यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है हमें हमारी बायोडायवर्सिटी लॉस देखने को मिलेगा, ठीक है। इसीलिए तो है सरकार क्या कर रही है, तमिलनाडु में बना रही है, जैसे स्लेंडर लॉरिस के लिए बनाया, मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया, डगंग्स के लिए बनाया, ठीक है। इन सब के लिए इसीलिए बनाया जाता है ताकि बायोडायवर्सिटी का जो लॉस हो रहा है, जो हमारे जैव विविधता का नुकसान हो रहा है, उसको हम कम कर सकें।
और उन्होंने ये भी बताया कि जो हमारे भारत में हनी बीज है और जो मीठे पानी में जो टर्टल्स है, कछुए रहते हैं, उनको भी यहाँ पर, उनमें भी भारी गिरावट देखने को मिली है, ठीक है। सो आपके लिए पूरा का पूरा आर्टिकल इंपॉर्टेंट है। बढ़ते हैं हमारे लास्ट आर्टिकल की तरफ इस हफ्ते के। जो जापानीज प्राइम मिनिस्टर है शिंजो अबे, जिनके साथ हमारे काफी अच्छे महत्वपूर्ण रिलेशंस हुआ करते थे, उनको पद्म विभूषण से नवाजा गया है। अगला आर्टिकल है स्टैचू ऑफ यूनिटी। सब जानते हैं स्टैचू ऑफ यूनिटी केवाड़िया में लोकेटेड है, गुजरात में। ये सबसे जो है ऊंचा हुआ करता था, पर अब यहाँ पर भारत को शिव मूर्ति, शिव स्टैचू के रूप में राजस्थान में जो है एक नया यहाँ पर जो है वो एक नया जो है वो यहाँ पर मिलने को, सबसे ऊंचा जो है हमारा एक मूर्ति वो मिलने को तैयार है। कहाँ पर है लिख लीजिए, नाथ द्वार। सीधा सवाल बनेगा हमारे एग्जाम में, सीधा mcq आएगा कि कहाँ पे लोकेटेड है, ये कहाँ पे, अक्षय पात्रा नाथ द्वार राजस्थान में इसकी शिव की मूर्ति का अवलोकन यहाँ पर किया गया है। कितने फीट की है ये? तीन सौ इक्यावन फीट की ये जो पूरी एक बनी हुई है, इसका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये वाला, ठीक है। मूर्ति जो ये बनाई जा रही है, ये जो है जमीन इसके लिए अभी मांगी जा रही है, इसके लिए काफी सारा अलॉटमेंट्स वगैरह चल रहा है, पर जब ये बन जाएगा तो भारत पूरे वर्ल्ड का सबसे ऊंची शिव की प्रतिमा यहाँ पर रहेगी, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं। हमारे भारत की IISc, Indian Institute of Science, जो कि कर्नाटका बेंगलुरु में लोकेटेड है, उनको टाइम्स हायर एजुकेशन रैंकिंग में भारत की सबसे यूनिवर्सिटी जो टॉप है उनमें से एक यूनिवर्सिटी के रूप में दर्जा मिला है, ठीक है। टॉप में नहीं आई है, पर जो भारत की सबसे टॉप यूनिवर्सिटीज है उनमें से एक यूनिवर्सिटी इनको दिया गया है, राइट। तो पूरा मैंने आपको यहाँ पर कवर कराए हैं इस सप्ताह के सारे करंट अफेयर्स। अगले सप्ताह के करंट अफेयर्स भी मैं लेकर के आऊंगी जिसमें और इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हम पढ़ेंगे। ये सारे इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स हैं जिनको आपको लर्न करना है, आपको इनको अलग से नोट्स बना के लिखने हैं और इनको याद रखना है, ताकि आपका जो भी एग्जाम होगा उसके पहले आप पूरा का पूरा एक साथ यहाँ पर पढ़ सके, इनको पूरा याद कर सके, ठीक है। सो थैंक यू एवरीवन, अगले लेक्चर में फिर से मिलते हैं नए करंट अफेयर्स के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।